नमस्कार, आप सभी प्यारे साथियों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel maths world पर। दोस्तों, आज हम लोग लूसेंट सामान्य विज्ञान का लेक्चर नंबर 40 देखने वाले हैं, जिसमें आज हम लोग ऊष्मा का चौथा पार्ट देखेंगे। दोस्तों, ऊष्मा का अभी तक हम लोगों ने तीन पार्ट पढ़ा है, जिसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर किया गया है। उसको देखने के बाद ही आप आज का चौथा पार्ट देखना, ठीक है दोस्तों, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ऊष्मा का संचरण यानी transmissionofheat, यानी कि चालन, संवहन और विकिरण के बारे में हम लोग मुख्य रूप से बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और दोस्तों, सेशन पे चलने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। दोस्तों, ऊष्मा का संचरण यानी transmissionofheat बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इससे दोस्तों सभी एग्जाम में, चाहे वो टेक्निकल हो चाहे नॉन टेक्निकल हो, रेलवे, एसएससी, बैंकिंग, कोई भी एग्जाम हो, इससे आपको क्वेश्चन देखने को जरूर मिल जाते हैं। और यह दोस्तों बहुत ही आसान टॉपिक है। इसको मैं आज अगर आपको करवा देता हूं तो आपको इससे कैसा भी क्वेश्चन आए आपको बहुत ही आसानी से सभी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ऊष्मा का संचरण क्या है। तो दोस्तों, नाम से स्पष्ट है, संचरण यानी ट्रांसमिशन, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। तो ऊष्मा को एक स्थान से दूसरे स्थान जाने को ऊष्मा का क्या कहते हैं? संचरण कहते हैं। ऊष्मा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने को क्या कहते हैं? ऊष्मा का संचरण कहते हैं। और मुख्य रूप से ऊष्मा की संचरण तीन विधि से होती है। मुख्य रूप से ऊष्मा का संचरण जो है वो तीन विधि से होती है। एक है चालन यानी conduction, एक है संवहन यानी convection, और तीसरा है विकिरण यानी radiation. ठीक है दोस्तों, आपको पदार्थ की अवस्था में मैंने बताया था कि मुख्य रूप से पदार्थ की तीन अवस्था होती है, ठोस, द्रव और गैस। ठीक है दोस्तों, मुख्य रूप से पदार्थ कितनी अवस्था होती है? ठोस, द्रव और गैस। मुख्य रूप से पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती है, ठोस, द्रव और गैस। तो चालन, चालन से ऊष्मा का संचरण किसमें होता है? चालन से ऊष्मा का संचरण केवल और केवल ठोस में होता है। चालन से ऊष्मा का संचरण केवल केवल ठोस में होता है। संवहन से ऊष्मा का संचरण द्रव और गैस दोनों में होता है। संवहन विधि से ऊष्मा का जो संचरण है वह ठोस, द्रव और गैस दोनों में होता है। और विकिरण से ऊष्मा का संचरण निर्वात में होता है, जहां पर न हवा है, कोई वहां पर माध्यम नहीं है, वहां पर जो ऊष्मा का संचरण होगा वो होता है विकिरण के माध्यम से। तो चलिए दोस्तों, बारी-बारी से हम लोग तीनों विधियों को विस्तार रूप से अध्ययन करते हैं।
दोस्तों फर्स्ट नंबर पर हम लोग देखेंगे चालन यानी conduction. तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था कि चालन जो है इस विधि से ऊष्मा का संचरण ठोस में होता है यानी सॉलिड में होता है, जिसमें क्या होता है, जैसे कोई ठोस पदार्थ है, ठीक है दोस्तों, कोई ठोस पदार्थ है तो इसमें जैसे यहाँ पर यहाँ पर इसको हम लोग गर्म करते हैं तो धीरे धीरे क्या होता है कि अगर वह चालक पदार्थ है तो गर्मी क्या होता है यहाँ तक पहुंच जाता है। तो यह किस विधि के कारण होता है? तो दोस्तों यह जो है सो चालन विधि के कारण होता है। और चालन विधि में होता क्या है कि जब बिना स्थान परिवर्तन किए ही पदार्थ के तप्त कण अपनी ऊष्मा अपने बगल वाले कणों को दे देते हैं और पूरी वस्तु गर्म हो जाती है, तो ऊष्मा के संचरण की इस विधि को क्या कहते हैं? चालन कहते हैं। इसमें दोस्तों बहुत सारा, अगर ये ठोस पदार्थ है तो इसमें बहुत सारा कण होगा, ठीक है, इसका बहुत सारा अणु होगा, कण होगा ठोस पदार्थ का। हम यहाँ पर गर्म कर रहे हैं तो यहाँ पर का अणु या कण जो है सो गर्म होगा। यह क्या होगा कि आगे वाले कण को अपना जो ताप है वो दे दे, उष्मा दे देगा और ये यहाँ का फिर गर्म हो जाएगा, फिर यहाँ से ये आगे वालों को दे देगा और ये आगे वालों को देगा। ऐसे करते करते क्या होगा, पूरा वस्तु गर्म हो जाएगा। कण अपने जगह पर ही रुका हुआ है लेकिन वस्तु पूरा गर्म हो गया। तो इसी विधि को क्या कहते हैं, चालन विधि। ठीक है दोस्तों, अर्थात इस विधि से ऊष्मा के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। इस विधि से ऊष्मा के संचरण के लिए आपको माध्यम की आवश्यकता होती है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आगे क्या कह रहा है इसमें, परंतु माध्यम के तप्त कणों का स्थान परिवर्तन नहीं होता है। जो चालन विधि है जिससे हम लोगों ने ठोस को गर्म किया, तो उसमें चालन विधि में ठोस को गर्म करने के लिए, ऊष्मा के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि जो हम ठोस को गर्म कर रहे हैं उसमें जो कण मौजूद है उसका स्थान परिवर्तन हो, वह बिना स्थान परिवर्तन किए ही ऊष्मा का संचरण करता है। ठोस पदार्थों के अणु एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए स्वतंत्र नहीं होते हैं। जो ठोस पदार्थ होता है उसमें आसानी से उसका जो अणु है, उसका जो कण है, वो एक स्थान से दूसरे स्थान नहीं जा सकते हैं, बहुत ठोस तरीके से एक दूसरे से बंधे रहते हैं। इसलिए ठोस में ऊष्मा का संचरण इसी विधि से होता है, यानी चालन से होता है। अब आगे क्या कह रहे हैं दोस्तों कि पदार्थ में पदार्थ में चालन द्वारा ऊष्मा का जो संचरण होता है तो उसको क्या कहते हैं, ऊष्मा चालकता कहते हैं, यानी थर्मल कंडक्टिविटी। कोई चालक यानी कोई पदार्थ ऊष्मा का बहुत अधिक चालन करता है, कोई पदार्थ ऊष्मा का कम चालन करता है, तो जो पदार्थ ऊष्मा का अधिक चालन करता है उसको कहते हैं कि वह ऊष्मा का अधिक चालक है, और कोई अगर कम करता है तो क्या कहते हैं, वह ऊष्मा का कम चालक है। तो दोस्तों इसी आधार पर इसको तीन प्रकार में बांटा गया है।
ठीक है दोस्तों, तो पहला नंबर है चालक, यानी वैसा पदार्थ जो ऊष्मा का चालन सरलता से करता है उसे क्या कहते हैं? चालक यानी conductor कहते हैं। जिन पदार्थों से होकर ऊष्मा का चालन सरलता से होती है यानी आसानी से हो जाती है उस पदार्थ को चालक पदार्थ कहते हैं। ऐसे पदार्थों की ऊष्मा चालकता अधिक होती है यानी थर्मल कंडक्टिविटी जो होती है वो अधिक होती है। सभी धातु, अम्लीय जल, मानव शरीर आदि क्या है, ऊष्मा के अच्छे चालक हैं। दोस्तों आपको कभी-कभी एग्जाम में आता है कि वर्षा का जल कैसा होता है, तो वर्षा का जल दोस्तों उदासीन होता है, वह चालक नहीं होता है। वर्षा का जल शुद्ध जल होता है जिसमें अम्ल नहीं मिला होता है, इसलिए वह क्या होता है, चालक नहीं होता है। वर्षा का जल कुचालक होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। बी नंबर बी नंबर पे है, इसमें कह रहा है कि कुचालक यानी बैड conductor. बैड conductor यानी जिन पदार्थों से ऊष्मा का चालन सरलता से नहीं हो बहुत या बहुत ही कम होता है उन्हें क्या कहते हैं, कुचालक कहते हैं यानी बैड conductor कहते हैं। एक तो पहला मैं हम लोगों ने पढ़ा कि जो सरलता से जिससे ऊष्मा का चालन हो उसे कहते हैं conductor यानी चालक। दूसरा है कुचालक यानी जिसमें सरलता से नहीं होता है ऊष्मा का चालन या बहुत ही कम मात्रा में ऊष्मा का चालन होता है उसे कहते हैं कुचालक पदार्थ। जैसे लकड़ी हो गया, कांच हो गया, वायु, गैस, सिलिका, कपड़ा, ऊन, रबर आदि क्या है, ऊष्मा के कुचालक हैं। बुरे चालक यानी बैड conductor अच्छे रोधक होते हैं। बैड conductor जो है दोस्तों वो क्या होता है, बहुत ही अच्छा रोधक होता है यानी ऊष्मा को रोकने वाला होता है, ऊष्मा को आगे नहीं बढ़ने देता है। ठीक है दोस्तों, यानी bad conductors are good insulators. ठीक, कपड़ा, ऊन आदि अच्छे रोधी गुण वाले क्या है, बैड conductor हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक समझ में आ गया, चालक और कुचालक समझ में आ गया। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे तीसरे नंबर पर। तीसरा नंबर में कह रहा है कि ऊष्मारोधी यानी थर्मल insulator. जिन पदार्थों से ऊष्मा का चालन बिल्कुल नहीं होता है उसे क्या कहते हैं, ऊष्मारोधी यानी थर्मल insulator कहते हैं। जैसे एबोनाइट, इससे ऊष्मा का चालन थोड़ा सा भी नहीं होता है, बिल्कुल चालन ऊष्मा का नहीं होता है। जैसे एस्बेस्टस, इससे भी ऊष्मा का चालन बिल्कुल भी नहीं होता है, इसको बोलते हैं ऊष्मारोधी। तो हम लोगों ने तीन पढ़ लिया, एक पढ़ लिया चालक, दूसरा पढ़ लिया कुचालक और तीसरा पढ़ लिया ऊष्मारोधी। ठीक है दोस्तों, ये सब जो है सो ऊष्मा चालकता के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है। चालक यानी वैसा पदार्थ जिससे ऊष्मा का चालन आसानी से हो, बहुत ही सरल हो, उसे चालक पदार्थ कहते हैं। वैसा पदार्थ जिससे ऊष्मा का चालन थोड़ा सा कठिन हो और बहुत ही कम मात्रा में उसे कुचालक पदार्थ कहते हैं। और वैसा पदार्थ जिससे ऊष्मा का चालन बिल्कुल भी ना हो, उसे कहते हैं ऊष्मारोधी। यहां तक दोस्तों समझ में आ गया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। दोस्तों हम लोगों ने पढ़ा था एक नंबर पे चालन विधि, अब दूसरे नंबर पे पढ़ेंगे हम लोग संवहन। चालक में हम लोगों ने देखा था कि उस, ऊष्मा का ठोस में जो संचरण होता है वो चालन विधि से होता है और द्रव और गैस में ऊष्मा का संचरण संवहन विधि से यानी convection मेथड से होता है। और convection मेथड में होता क्या है वो हम लोग अब देखते हैं। गैसों एवं द्रवों में ऊष्मा का संचरण संवहन के द्वारा ही होता है। ठोसों में संवहन विधि द्वारा ऊष्मा का संचरण संभव नहीं है। उसमें क्या होता है, ठोस में ठोस में चालन विधि यानी conduction के द्वारा ऊष्मा का संचरण होता है। इस विधि में द्रव एवं गैस के कण गर्म भाग से ऊष्मा लेकर स्वयं हल्के होकर ऊपर उठते हैं तथा ठंडे भाग की ओर जाते हैं। इसका स्थान लेने के लिए पुनः ठंडे भाग के कण नीचे आते हैं। इस प्रकार संवहन विधि से ऊर्ध्वाधरता तापांतर होने पर ऊष्मा का प्रवाह नीचे से ऊपर की ओर माध्यम के घनत्व में परिवर्तन होने के कारण संवहन धाराओं द्वारा होता है। पृथ्वी का वायुमंडल जो है सो संवहन विधि के कारण ही गर्म होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पृथ्वी का जो वायुमंडल है वह संवहन विधि के कारण ही गर्म होता है। दोस्तों इसमें क्या होता है, जैसे ये जमीन है, ये जमीन है, ठीक है, और यहाँ पर क्या है, वायु है। ये क्या है, वायु है। और यहाँ पर क्या है, जमीन जैसे ही गर्म होगा, ठीक है, जमीन जैसे ही गर्म होगा नीचे का जमीन, तो यहाँ के आसपास के वायु को क्या करेगा, ये आसपास के वायु को गर्म कर देता है, ठीक है। जैसे ही वायु गर्म होगा तो ये क्या होगा, वायु हल्का होगा और वायु हल्का होकर के ऊपर भागेगा, ठीक है। और जो ठंडी वायु है, जो ठंडी वायु है वो क्या होगा, जो भारी है वो नीचे आना चाहेगा। जैसे ही नीचे का स्थान खाली होगा तो वो ठंडी वायु नीचे आकर के उसका स्थान घेरना चाहेगा, ठीक है दोस्तों, उसका स्थान घेरेगा। और जैसे ही तो ये जो गर्म वायु था यहाँ से वो आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है, यानी ऊपर चला जाएगा। जैसे ही ठंडी वायु फिर से गर्म होगा नीचे आकर के तो फिर ये यहाँ आ जाएगा और ये ये वायु जो था ये और ऊपर चला जाएगा, यानी ऊर्ध्वाधर था, यानी ऊपर की ओर क्या होता है, ऊष्मा का संचरण होता है। पहले ऊष्मा यहाँ था, गर्म वायु यहाँ था, अब यहाँ आ गया, अब यहाँ से ऊपर चला गया, ऐसे करके ऊष्मा का संचरण होता है, जिससे संवहन धारा का निर्माण होता है, ठीक है दोस्तों। देखो हवा का संवहन धारा होता है, उसका निर्माण इसी के कारण होता है। चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं। दोस्तों हम लोगों ने ठोस, द्रव और गैस तीनों में ऊष्मा का संचरण देख लिया। ठोस में देखा चालन के द्वारा होता है, द्रव और गैस में संवहन के द्वारा होता है। अब हम लोग देखेंगे कि जहां पर न ठोस हो, न द्रव हो और न गैस हो, यानी जहां पर निर्वात हो, कोई माध्यम न हो, वहां पर जो ऊष्मा का संचरण होगा वो किस विधि के कारण होगा? तो दोस्तों वह जो है विकिरण यानी radiation मेथड के कारण वहां पर ऊष्मा का संचरण होता है। जैसे विकिरण में ऊष्मा का संचरण के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। इसके द्वारा ऊष्मा का संचरण निर्वात यानी वैक्यूम में भी होता है। जहाँ पर कोई माध्यम नहीं है वहां पर भी ऊष्मा का संचरण होता है। इस विधि में ऊष्मा गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु की ओर बिना किसी माध्यम की सहायता के, के तथा बिना माध्यम को गर्म किए प्रकाश की वेग से सीधी रेखा में संचरित होती है। विकिरण में ऊष्मा तरंगों के रूप में चलती है, जिन्हें विद्युत चुंबकीय तरंगें कहते हैं। दोस्तों विकिरण में ऊष्मा जो है सो तरंगों के रूप में चलती है और उस तरंग का क्या नाम है? विद्युत चुंबकीय तरंग। ठीक है दोस्तों, यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। जैसे पृथ्वी तक सूर्य की ऊष्मा विकिरण विधि द्वारा पहुंचती है। जैसे ये सूर्य है, ठीक है दोस्तों, अब ये जमीन है नीचे, ठीक है, ये धरती है, तो वायुमंडल तो कहीं यहाँ तक होगा वायुमंडल, ठीक है, वायुमंडल तो पूरा पूरा सूर्य तक तो वायुमंडल नहीं होगा, वायुमंडल यहाँ तक होगा, जैसे क्षोभ मंडल वायुमंडल जैसा है, तो इतना होगा। तो ऊष्मा जो है सो धरती तक कैसे पहुंचेगी? तो यहाँ से यहाँ तक दोस्तों, यहाँ से जो वायुमंडल तक पहुंचने तक ऊष्मा जो है विकिरण के माध्यम से, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव यानी विद्युत चुंबकीय तरंग के माध्यम से क्या होता है, यहाँ तक आता है। बिना माध्यम, यहाँ पर, यहाँ तक कोई माध्यम नहीं है, तब भी ये ऊष्मा यहाँ तक आएगा, फिर उसके बाद यहाँ तक धरती तक पहुँचता है। तो आपको एग्जाम में आ सकता है कि पृथ्वी तक सूर्य की ऊष्मा किस विधि के द्वारा पहुँचती है, तो वह हो जाएगा आपका विकिरण विधि के द्वारा पहुँचती है। दोस्तों यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों हम लोग ऊष्मा का संचरण का कुछ दैनिक जीवन में जो उपयोग है उसको देखेंगे। इससे भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत सारे आते हैं, तो ध्यान से देखिएगा। एक नंबर पे है दैनिक जीवन में चालन से संबंधित उपयोग। दैनिक हम लोगों ने तीन पढ़ा, चालन, संवहन और विकिरण। तो दैनिक जीवन में चालन का उपयोग कहाँ कहाँ होता है? दैनिक जीवन में चालन का उपयोग कहाँ क्या होता है? तो एस्किमो लोग बर्फ की दोहरी दीवारों के मकान में रहते हैं। इसका क्या कारण है? तो इसका कारण यह है कि बर्फ की दोहरी दीवारों के मध्य हवा की परत होती है। जैसे दो दीवार इधर रहेगा, दो दीवार इधर रहेगा, बर्फ एस्किमो लोग यहाँ पे रहेगा, तो इसके बीच में भी हवा रहेगा, इसके बीच में हवा रहेगा, और हवा जो है दोस्तों वह उष्मा का कुचालक होता है। ठीक है, तो जो उष्मा आदमी के शरीर का यहाँ पर होगा, मनुष्य शरीर का, वह उष्मा बाहर नहीं जा पाएगा, यानी कमरे का जो उष्मा है वह कमरा में ही रहेगा। ठीक है दोस्तों, इसलिए क्या होता है कि वो लोग दोहरी दीवारों के बीच रहते हैं। दो नंबर एग्जाम्पल में कह रहा है कि शीत ऋतु में लकड़ी एवं लोहे की कुर्सियां एक ही ताप पर होती हैं, परंतु लोहे की कुर्सी छूने पर लकड़ी की अपेक्षा अधिक ठंडी क्यों लगती है? तो इसका दोस्तों कारण है कि शीत ऋतु में शरीर का ताप कमरे के ताप से अधिक होता है। लोहा ऊष्मा का सुचालक है और लकड़ी ऊष्मा का कुचालक होता है। अतः जब हम लोहे की कुर्सी को छूते हैं तो हमारे हाथ से ऊष्मा तापांतर के कारण लोहे की कुर्सी में शीघ्रता से प्रवाहित होने लगती है, जबकि लकड़ी की कुर्सी में ऐसा नहीं होता। इसलिए हमें लोहे की कुर्सी छूने पर लकड़ी की अपेक्षा अधिक ठंडी लगती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या कह रहा है, तीन नंबर पे कह रहा है कि धातु के प्याले में चाय पीना कठिन है, जबकि चीनी मिट्टी के प्याले में चाय पीना आसान है। तो दोस्तों अगर हम लोग धातु के प्याले में चाय पियेंगे तो क्या होगा कि चाय तो गर्म होता है और धातु का धातु जो है, सभी धातु जो है जो विद्युत का उष्मा का सुचालक होता है, तो उससे क्या होगा कि ये जो धातु जो है, कप का जो धातु है वो भी गर्म हो जाएगा, जिससे हमारे जो लिप है यानी ओठ है वो मुंह जो है जलने की संभावना ज़्यादा होगी। इसलिए हम लोग चीनी मिट्टी, जो चीनी मिट्टी उष्मा का कुचालक होता है उसमें हम लोग चाय पीना ज़्यादा आसान होता है। तो इसमें कह रहा है कि धातु उष्मा का सुचालक होता है, इससे चाय की उष्मा से धातु के प्याले गर्म हो जाते हैं, जिससे होंठ जलने लगते हैं और चाय पीना कठिन हो जाता है। चीनी मिट्टी का उष्मा के कुचालक होने के कारण ऐसा नहीं होता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। बी में है कि दैनिक जीवन में संवहन, संवहन से संबंधित क्या क्या उपयोग है। तो समुद्री हवाएं तथा स्थलीय हवाएं, ये दोनों जो है सो संवहन के कारण ही ये दोनों चलते हैं। ठीक है दोस्तों, इसको आप लोग खुद से पढ़ लेना, आपको समझ में आ जाएगा। अब दो नंबर पे कह रहा है, दो नंबर में क्या कह रहा है कि रेफ्रिजरेटर में फ्रीजर पेटिका को ऊपर रखा जाता है, इसका क्या कारण है? आप इसको भी पढ़ेंगे खुद से और समझने का कोशिश करेंगे। और दोस्तों समझ में नहीं आता है तो जरूर कमेंट करके बताइएगा, मैं उसको दूसरी, दूसरी बार समझाऊंगा। तीन नंबर में कह रहा है कि बिजली के बल्बों में निष्क्रिय गैसों का भरा जाना, ये संवहन का एक उपयोग है। जैसे बिजली के बल्बों में निर्वात के स्थान पर निष्क्रिय गैस जैसे आर्गन भरी जाती है। विद्युत का जो बल्ब होता है उसमें हम लोग क्या भरते हैं, अंदर में आर्गन भरते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर इस अंदर निर्वात नहीं रखते हैं, इसमें क्या करते हैं, आर्गन भरते हैं। इसका कारण यह है कि बल्ब में निष्क्रिय गैस भरे जाने से तंतु की ऊष्मा संवहन धाराओं द्वारा चारों ओर फैल जाती है, जिससे तंतु का ताप उसके गलनांक तक नहीं पहुंच पाता। ठीक है दोस्तों, ऐसा नहीं करने पर बल्ब का ताप तंतु के गलनांक तक बढ़ जाएगा, जिससे तंतु पिघल जाएगी। इसमें क्या होता है, जैसे कोई बल्ब है, कोई अगर बल्ब है जिसमें ये जो फिलामेंट होता है, फिलामेंट का ताप ज़्यादा रहता है और इसमें जो गैस भरा रहता है इसके संवहन के कारण इसका ताप चारों तरफ फैल जाता है, जिससे फिलामेंट का ताप जो होता है इसके गलनांक बिंदु तक नहीं पहुंच पाता है, जिससे फिलामेंट गलता नहीं है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं।
दैनिक जीवन में विकिरण के संबंधित उपयोग, हम लोगों ने चालन संवहन का देख लिया, अब हम लोग विकिरण का उपयोग देखेंगे। जैसे बादलों वाली रात स्वच्छ रात की तुलना में अपेक्षा में अधिक गर्म होती है। क्यों ऐसा होता है दोस्तों? स्वच्छ आकाश वाली रात में पृथ्वी द्वारा छोड़ी गई जो विकिरण ऊष्मा होती है वो आकाश की ओर चली जाती है, लेकिन बादल लग जाने के कारण बादल जो है सो ऊष्मा का बुरा अवशोषक है। ठीक है दोस्तों, तो उसमें क्या होता है कि जो धरती से विकिरण ऊष्मा निकलती है वह आकाश में नहीं जा पाती है, पृथ्वी की ओर लौट आती है। ठीक है, जिससे पृथ्वी गर्म बनी रहती है। बादल के कारण पृथ्वी को लौट आती है, जिससे पृथ्वी गर्म बनी रहती है। दो नंबर पे है कि रेगिस्तान दिन में बहुत गर्म तथा रात में बहुत ठंडे हो जाते हैं। इसका क्या कारण है? रेत ऊष्मा का अच्छा अवशोषक है। रेत जो है ऊष्मा का अच्छा अवशोषक है और हम जानते हैं कि ऊष्मा का अच्छा अवशोषक ही ऊष्मा का अच्छा उत्सर्जक होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। जो ऊष्मा का अच्छा अवशोषक होगा वही ऊष्मा का अच्छा उत्सर्जक भी होगा। अतः दिन में सूर्य की ऊष्मा को अवशोषित करके रेत गर्म हो जाती है और वही रात में वह अपनी ऊष्मा को विकिरण द्वारा खोकर ठंडी हो जाती है, जिससे क्या होता है कि ज़्यादा ठंडा रात का मौसम, रेगिस्तान का मौसम ज़्यादा ठंडा हो जाता है। तीन नंबर पे है, चाय की केतली की बाहरी तरफ चमकदार बनाई जाती है। इससे क्या होता है? चमकदार सतह न तो बाहर से ऊष्मा का अवशोषण करती है और न ही भीतर की ऊष्मा बाहर जाने देती है, अतः चाय देर तक गर्म रहती है। ठीक है दोस्तों, चार नंबर पे है कि पॉलिश किए हुए जूते धूप से शीघ्र गर्म नहीं होते क्योंकि वे अपने ऊपर गिरने वाली ऊष्मा का अधिकांश भाग परावर्तित कर देते हैं। दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों आप अगर चाहते हैं कि ऐसे ही मैं साइंस का वीडियो डेली अपलोड करता रहूं तो ज़रूर कमेंट करिएगा और लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।